है वेकम टूट अब लोगों के लिए स्टॉक्श्य अना कितने भी नुमर ओ प्रॉब्लम्स हो फ्रेम को इनालिसिस करने के या बिम को आनलिसिस करने के आप मोर्म डिस्तुविशन डागा उसको सॉल्व कर सकते हैं Moment Distribution Method जो है वो actually displacement method की category में रखा जाता है जैसे कि आप लोग जानते हैं structure को analyze करने के दो methods हो सकते हैं एक हो सकता है आपका exact method एक हो सकता है आपका approximate method यदि मैं exact method के बात करूँ तो exact method के अंदर इसको further आप classify कर सकते हैं एक होता है आपका force method और एक होता है आपका displacement method method तो आपका moment distribution method है यह exact method के अंदर displacement method की category में आता है clear इस moment distribution method को आप लोग highly cross method भी कहते हैं some people also call method of successive approximation ठीक है जो इस moment distribution के हम बात करेंगे तो इस method को start करने से पहले मुझे यहाँ पर उस method से related good concepts deal करना होंगे जिसमें से first concept आज मैं आपकों साथ में लेने जा रहा हूं और वो है आपका carry over moment ठीक है तो देखिए हम लेने जा रहे हैं हमारा topic moment distribution method में इसको short में हम MDMB कह सकते हैं तो पहले तुम्हें यहाँ पर लिख देता हूं कि moment distribution method ठीक है और इस moment distribution method के अंदर हम लोग किसके बारे में discuss करेंगे हम लोग discuss करेंगे हमारा topic number one जो रहेगा that will be your carry over moment तो देखिए ले रहा हूं यहाँ पर carry over moment ठीक चलिए start करते हैं हम आज का यह topic हमारा देखो carry over moment क्या होता है carry over moment को short में में COM भी लिख दूँगा तो कभी कभी आप देखेंगे में किवा COM लिखता हूं नजर आँगा that means I am talking about carry over moment मैं आप लोगों को बता हूं carry over moment क्या होता है जब भी कोई आपके पास एक structural member है कोई भी एक beam है या कोई भी कोई continuous beam है इस beam के एक joint पर यहीं में moment लगाता हूं तो इस moment के कारण किसी nearest joint पर कितना moment develop हुआ so यह जो develop moment होता है that will be known as carry over moment मतलब मैं कहूं कि मैंने suppose एक joint पर 100 kNm का moment लगाया और उसके नजदिक वाला जो next joint था उस पर 50 kNm का moment develop हो गया that means this 50 kNm moment is known as carry over moment and this 100 is known as applied moment तो दो type के moments के हम बात करेंगे एक होता है आपका carry over moment जो कि आपका developed moment होता है और एक होता आपका applied moment जो कि हम apply करेंगे तो देखे इसके अंदल भी बहुत सारी cases हो सकते हैं मैं यहाँ पर लेने जा रहा हूं आप लोगे के लिए case number one क्या है कि जिस भी जॉइंट पर आप apply कर रहे हैं उसका अगला जॉइंट उसका next जॉइंट क्या हो fix support हो तो क्या होगा उस condition में तो मैं ले रहा हूँ when far end is fixed जब far end fixed हो तो क्या होगा देखो यह हमने क्या लिया यह हमने एक beam लिया कुछ इस तरीके से यह प्रॉप्ड केंटी लिवर हमने सब्सक्राइब किया यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूं यहाँ पर मैंने एक moment apply किया ठीक है और यह moment क्या है यह moment है आपका M clear यह moment M है इसको हम कौन सा moment कहेंगे this will be your applied moment और इस moment को apply करने के बाद यहाँ पर मैं मान लेता हूं कोई एक moment develop हुआ होगा का M A का तो यह जो M A है this will be known as your carry over moment तो M A आपका carry over moment है और M आपका क्या है applied moment है तो मुझे क्या करना है कि इस M का कितना percent या कितना portion यहाँ पर डेवलप होगा इस fix the joint पर वो निकालना में यहाँ पर चाहता हूं तो मैंने कहा कि मान देता हूं यह आपका joint A है इसलिए यहाँ पर M A moment आया होगा और तो यहाँ पर एक vertical reaction डेवलप होगी तो यह वर्टिकल रेच्शन डेवलप हो रही है तो मैं इस B को दो पार्ट में देखो किसे तोड़ रहा हूं वन पार तो इसका यह हो गया कि यहाँ पर moment लगा होगा है M का और इसका second part क्या हो गया इसका second part ही हो गया कि यहाँ पर reaction आएगा इस support के कारण अब यह reaction में क्या ले रहा हूं यह reaction मैं downward ले रहा हूं मान देता हूं मैं RB का लग रहा होगा क्योंकि मुझे पता था कि RB आएगा आप चाहें तो इसको upward भी ले सकते हैं no problem तो यहाँ पर देखो मैंने RB डाउवड इसलिए गया क्योंकि सोचो यहाँ पर moment क्या है यह anticlockwise मतलब यह beam किसा जा यगा यह beam जो है anticlockwise direction में उपर की तरफ move करेगा चूंकि यहाँ पर support है इसलिए यह beam उपर की तरफ move नहीं कर सकता इसलिए support इसको नीचे की तरफ इसलिए को प्राय करेगा इसलिए यह जो बिम है यह नीचे के तरुप creation देगा clock watch direction के लिए ठीक है तो यहाँ पर आप देखिये यहाँ पर यह बीम anti clock watch direction में move कर रहा है और यह जो बिम है यह clock watch direction में move कर रहा है अल्टिमेटली इस सपोर्ट पर आपका डिफ्लेक्शन की वालव कितनी हो चुकी है जीरो तो यह आप उससे कहें कि यहाँ पर यह डिफ्लेक्शन कितने आ रहा है इस जगह पर दिफ्लेक्शन का जो वैल्यू है that will be delta equal to ml square divided by 2e i होगा और यह किदर की तरफ है यह उपर की तर और यह किदर लगड़ा है यह downward direction में देखने को मिल रहा है दोनों को add करूंगा सम कितना मिलना चाहिए 0 तो देखो मैंने यहाँ पर एक downward है मैंने इसको यहाँ पर लिख दिया कुछ इस तरहिके से ml square divided by 2e i minus का rblq divided by 3e i equal to क्या होना चाहिए 0 होना चाहिए अब देखो मैं इसको यहाँ पर solve करता हूँ यदि मैं इसको solve करूँगा तो आप लोग देखना किस तरीके से यह लिखा जाएगा तो यहाँ पर मैं इसको continue कर रहा हूँ यहाँ से मैं rb का value निकाल सकता हूँ क्या बिलकुल निकाल सकता हूँ तो देखो rb will be equal to कितना बनेगा rb क्या आप लोगों को 3 by 2 मतलब मुझे कितना मिल जागा 3 by 2 m by l तो यह हमें क्या मिल चुका है यह हमें rb का equation देखने को मिला rb की वेल यहाँ तर निकालते आगे यह दिया आप लोगों को तो अब आप लोगों को क्या करना है अब आप लोगों को moment लेना है taking moment about a equal to 0 equation of equilibrium लगा सकते हैं हम लोग तो taking moment about a equal to 0 हम लेते हैं तो देखो मैं लिख रहा हूं taking moment about a equal to 0 तो देखो क्या रनेगा rb निचे की तरफ लग रहा था तो clockwise moment rb so rb into l मान लेता हूं यह जो length है beam का वो l है so rb into l clockwise इस जगह पर और यह anticlockwise में m moment था और यहाँ पर anticlockwise में m a moment था तो total 3 moments हमारे पास मुझूद है तो देखो मैं यहाँ पर equation लिख देता हूं उसका कि इस style में लिखूंगा कि clockwise में हमारे पास rb into l फिर उसके पास anticlockwise direction में हमारे पास है moment यह applied moment था और फिर anticlockwise direction में moment at a m a मुझूद है will be equal to 0 मैंने rb का value यहाँ से पूट के यह जो में निकाला था rb का value होने लिया 3 by 2 m by l into l minus का m equal to m a यह m को में इंधर साइड ले गया तो मैंने कहा l से यह l cancel हो चुका है 3 by 2 m में से m गया तो बचा half m equal to m a and this m is nothing but your carry over moment तो यहाँ पर आपका carry over moment m a का value है वो कितना आ चुका है half of applied moment आ चुका है half of applied moment यहाँ पर हमें इसको देखने को मिल रहा है clear इतनी बात तो देखिए कुल मिलाकर आज मैंने क्या सिखा यह m a का value है यह मैंने किसका value लिखा है m a का m a is the carry over moment तो मैंने आज यह सिखा कि जब भी किसे joint पर आप moment लगा रहे हैं और उसका next joint fixed है तो उस fixed joint पर आपके applied moment का 50% moment develop हो जाएगा मतलब सोचिए इस joint पर मैंने 100 kNm का moment लगाया था जिसके कारण यह joint पर 50 kNm का moment develop हो जाएगा 50% develop हो जाएगा तो देखिए half of the applied moment m so this developed moment यह इसका induced moment भी कह सकते है इस developed moment और induced moment is known as carry over moment तो यह था मेरा case number 1 when the far end is fixed चीक है तो अब हम देखते है हमारा case number 2 तो case number 2 में क्या है case number 2 में हमारे पास joint होगा वो क्या होगा hinge होगा तो मैं लिख रहा हूँ case 2 when far end is hinged ठीक है तो far end यदि hinged है तो उस condition में next joint पर क्या moment develop हो सकते हैं उसको समझते हैं तो देखो मैंने situation ले लिया far end hinge का मैं मान लेता हूँ कि मेरे पास कुछ इस तरीके से यह कोई एक beam है और यह आपका कोई support होगा इस तरीके से इस beam का length आप मान सकते हैं कि L है यह joint suppose आपका A है यह joint आपका B है हमने क्या किया हमने joint B पर एक moment apply कर दिया ठीक है तो इक moment देसे ही मैंने apply किया joint B पर तो मैं क्या देखता हूँ कि moment M के कारण इस moment M के कारण यहां पर कितना moment develop हो गया यहां पर मैं मान लेता हूँ कोई moment MA develop हुआ होगा जिसको हम developed moment कह सकते हैं जिसको हम induced moment कह सकते हैं जिसको हम carry over moment भी कह सकते हैं लेकिन एक जलूरी बात और वह यह कि आपका जो joint A है वह क्या है एक simple support है एक hinge support है और hinge support पर यह simple support पर हमेशा bending moment की values क्या होती है जिरो because they are pin connected यहां पर moment develop नहीं होगा कुल में आकर कहने का मीनिंग यह है यहां पर MA का value क्या रहने वाला है आपके MA का value है यहां पर 0 रहने वाला है मतलब यहां पर आपका carry over moment कितना हो चुका है जीरो हो चुका है clear तो लास्ट केस जो देखा था हमने फारें fix उसमें कितना moment develop होता है 50% यहां पर 0% यहां पर यहां पर 100 km का moment आया है तो इस वाले end पर 0 moment develop होगा clear next case हम देख रहे है which is the last case case number 3 और वो यह है when you have cantilever support or cantilever beam so case of cantilever beam यहां पर हम लिख देते है cantilever beam का यदि condition आ जाए तो उस case में क्या होता है तो देखिए मैंने क्या किया मैंने एक cantilever beam लिया यहां पर मान लिता हूँ यह a है मान लिता हूँ यह joint b है हमने free end पर एक moment apply किया देखो free end पर हमने एक moment m apply किया this is your applied moment यहां पर हमने मान लिया कि एक moment anti clockwise direction में develop होगा m a का लगाया था anti clockwise में develop ही मैंने सब्समान लिया anti clockwise में इसको solve करूँ तो देखो मैं क्यसे solve करूँगा summation of m a equal to 0 लिखू क्योंकि मुझे तो m a का value निकालना है तो क्या लिखाओगे anti clockwise direction में m a यह भी anti clockwise direction में m equal to 0 इसा लिखेंगे यदि इसा लिखेंगे तो फिर आप देखिए यहां पर यहां पर m a का value कितना निकलाएगा यहां पर m a का value है वह आ जाएगा आपका माइनस का m a कितना आ जया माइनस का m आ जया इसका मीनिक क्या हुआ इसका मीनिक यह हुआ कि suppose यदि मैं 100 किलों किलों मुटर मीटर का moment लगाऊँगा सपोस्थ मैं 100 kNm का मोमेंट यहाँ पर लगा तो यहाँ पर भी 100 kNm का भी डेवलप होगा लेकिन आपूजिट डियेक्शन में डेवलप होगा मतलब यहाँ पर यहाँ पर अभी तक तीन कैसेश बता दिया हैं ये तीनों कैसेश बहूत इंपोर्टेंट है जो कि आपके आने वाले different type के structures को analyze करने में काम आएंगे first case जलिए हम इसको revise कर लेते हैं first case क्या था when the far end is fixed तो उस condition में हमने देखा था आप जो भी moment apply करेंगे उसका 50% next joint पर develop हो जाएगा case number 2 हमने देखा when the far end is hinge आप जिता भी moment लगाएंगे zero ही develop होगा next joint पर और third case हमने देखा when the far end is means your system is acting as a cantilever in that case यदि free end पर लिए आपको moment लगाते हैं तो same amount का same magnitude का moment develop हो जाएगा next joint पर लेकिन उसकी जो direction होगी वो opposite होगी तो यह तीन conditions हम लोग ने इस वीडियो में discuss किया है I hope you enjoyed next वीडियो में मिलेकर आँगा concept number 2 यह था आपका concept number 1 carry over moment next वीडियो में मैं आपके लेकर आँगा concept number 2 that is carry over factor carry over factor का meaning आपको तभी समझ में आएगा जब आपको carry over moment समझ में आएगा आप लोग यह वाला lecture तयार करके ready रखिए next वीडियो में हम लोग मिलेंगे with the carry over factor thank you झाल यह जए वाल झाल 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 झाल